15.2.3 परिणाम के आधार पर अनुमान Assumption Based on Experimental Observation प्रयोगों से मैंडल ने अनुमान लगाया पहला प्रतित लक्षन को दर्शाने के लिए दो कारक फैक्टर होते हैं दूसरा प्रजनम के दोरान हर जनक के दो कारकों में से एक कारक संतान को मिलता है इस प्रकार संतान में कारकों का एक नया जोड़ा बनता है तीसरा विपरीत गुणों के दो जोड़ी कारकों में से एक प्रभावी और दूसरा अप्रभावी होता है आईए एक क्रिया कलाब से पता करें कि मेंडल ने किस गणिती आधार पर ये अनुमान लगाए होंगे 15.2.4 संभाविता और अनुमान की जाँच क्रिया कलाब 3 सिक्के के खेल और संभाविता Conforming Assumption with the help of Probability एक, दो या पांच रुपे के एक जैसे दो सिक्के से खेल शुव करते हैं एक सिक्के में दोनों तरफ निशान लगा दे साउधानी रखे कि सिक्के के चित, हेड या एच एवं पट, टेल या टी दोनों भाग दिखते रहे यहाँ अ सिक्का है, बिना निशान वाला बसिक्का हुआ अब अ एवं बसिक्कों को एक साथ उच्छा ले और सिक्कों को देखकर साणी में अ एवं बसिक्के के चित एवं पट को टेली चिन्न बनाकर नोट करे कि चित एवं पट कितनी बार आया यदि पहली बार उच्छाने पर दोनों पर चित आए तो H, H की स्तन के नीचे एक टेली चिन्न लगाए और अगली बार दोनों पर पट आए तो T, T के नीचे एक टेली चिन्न लगाए ऐसा 500 या 1000 बार दोहराए अब A, एवं 21 की 4 परिस्तितिया कितनी बार मिली इसका परिस्तित निकाले क्या हर परिस्तिती 25 परिस्तित मिल रही है? सिक्के के चारों परिस्तितियों अर्थात H, H, T, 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 T का अनुपात आपको एक अनुपात, एक अनुपात, एक अनुपात, एक मिला होगा यानि हर एक की संभावना 25 परिस्तित है अगर आप एक ही सिक्के से खेलते तो चित या पट होने की संभावना कित्मी होती ठीक इसी प्रकार मेंडल ने अपने प्रयोगों के अवलोकनों के आधार पर परिस्तितियों का प्रतिशत एवं अनुपात निकाला था अगर हर सिक्के के चित और पट को मेंडल का एक कारक जोड़ा मान ले तो दोनुच को पर चित एक साथ आए तो शुद्ध बैंग में गुण एवन दोनुच को पर पट ट ट एक साथ हो तो शुद्ध सफेद गुण है HT या TH बैंगनी, सफेद या इन दोनों का मिला जुला रंग दर्शा सकता है परंतु मैंडल की प्रयोग में हमने देखा कि बैंगनी का प्रतिशत 75 है और सफेद का 25 ऐसा तभी संबह होगा जब HT, TH की प्रतिशत को HH की प्रतिशत से जोड़ा जाए यानि 75 प्रतिशत बैंगनी मिलेगा यानि बैंगनी का एक भी कारक हो तो बैंगनी रंग के फूल पैदा करने वाले पौध ही मिलेंगे इसका आर्थ है कि ये बैंगनी कारक सफेद को दबा रहा होगा इस बात को जाचने के लिए मैंडल कई वीपरीत लक्षनों से प्रयोग करते रहे बच्चों मैंडल का नाम तो आपने सुनाई है इनका पूरा नाम है ग्रिगर जॉन मैंडल ये आनुवाइंशेकी के जनक है मैंडल ने आनुवाइंशेकी से संबन्दिक बहुत सारे प्रयोग पौधो पर किये और इन प्रयोगों के आधार पर उन्होंने कुछ अनुमान निकाले जैसे उन्होंने कहा कि प्रत्तिक लक्षन में दो कारक होते हैं प्रजनन के दोरान हर जनक में से एक एक कारक संतान को मिलता है और इस प्रकार से संतान में नए कारकों का जोड़ा बन जाता है इन विपरिक जोड़ी वाले कारकों में एक कारक प्रभावी रूप से दिखाई देता है तो दूसरा मौजुद होने के बाद भी दिखाई नहीं देता है जैसे बच्चों आपने बैंगनी फूल और सफित फूल वाले मैंडल के प्रयोग को तो देखाई है इसी प्रकार से हम यहाँ पर दूसरे मैंडल के प्रयोग को देखते हैं जब मैंडल ने लंबे पौधे और बौने पौधे इन दोनों के बीच में जब क्रॉस कराया तो पहली पिड़ी में मैंडल को सभी लंबे पौधे दिखाई दिये जबकि वहाँ पर बौने पौधे भी मौजूद थे ऐसा क्यूं हुआ? क्यूंकि लंबे पौधे के प्रभावी कारक पहली पिड़ी में दिखाई दिये जिसने बौने पौधे के कारक को दबा दिया जिसके कारण हमें पहली पिड़ी में सभी पौधे लंबे दिखाई दिये चलिए बच्चों इसे हम एक गणिती क्रिया कलाब के आधार पर समझते हैं और देखते हैं कि मैंडल ने किस आधार पर ये अनुमान निकाले होंगे इसके लिए हमें दो एक जैसे सिक्कों के अवशक्ता होगी जैसे यहाँ पर मैंने दो रूपे के दो सिक्के लिए हैं इस प्रकार से एक सिक्के में दोनों तरप में एक काला निशान बना दूँगे और हमें निशान इस प्रकार से बनाना है कि सिक्के का चित और पढ़ भाग हमें स्पश्रुप से दिखाई दिए इस प्रकार से ये हमारा असिक्का हुआ और इसी प्रकार से जो बिना निशान वाला सिक्का है ये हमारा बसिक्का है साथ ही बच्चों सिक्के का हेड़ वाला जो भाग है ये लंबे पौधों के कारक को बता रहा है और जो टेल वाला भाग है ये बौने पौधों के कारक को बता रहा है तो सबसे पहले हम इन दोनों सिक्कों को उच्छा लेंगे और उच्छाने के बाद हेड़ और टेल कि सिक्के में कब आ रहा है इसे हम एक सारणी में टेली चिनने के द्वारा दर्शा आएंगे तो हम अपना क्रिया कलब स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इन दोनों सिक्कों को मैं एक साथ उच्छा लोंगी तो आप देख सकते बच्चों कि जो निशान वाला सिक्का है उसके उस पर हेड आया है और जो बिना निशान वाला सिक्का है उस पर भी हेड आया है मतलब दोनो तरफ हेच एच आया है, तो अब हम इसे हेच एच तम में एक येच नै आटब मार के दारा दर्शा देंगे जली हम फिर से करते हैं अब हमारा जो अ सिक्का है निशान वाला सिक्का इस पर टेल आया है और बीना निशान वाले सिक्के में हेड आया है इसे भी हम T और H इस तम में टेली मार के द्वारा दर्शा देंगे इस प्रकार से एक बार और हम उछा लेंगे अब अ और ब दोनों सिक्कों में टेल आया है मतलब टी टी वाला जो हमारा स्तंभ है उसके नीचे हमने से एक टेली मार के दौरा दर्शा देंगे इस प्रकार से बच्चों इस प्रक्रिया को हमको कम से कम 500 या 1000 बार दौराना है मैं इसे 500 बार करने वाली हूँ इस प्रकार से दोनों तरफ हेड आया तो हम हेस स्तंभ की नीचे एक टेली मार की बना लेंगे अब अ सिक्के में टेल आया और बस हेड आया मतलब टी और ह वाला बना लेंगे इसी प्रकार से A और B सिक्के दोनों में head आया तो हम H-H स्तम के नीचे एक telly mark बना लेंगे अब A सिक्के में tell आया और B सिक्के में head आया मतलब T और H तो T-H स्तम के नीचे हमें telly chin बना लेंगे फिर से उच्छालते इसको और हमें से फिर से एक साथ उच्छालना है इस प्रकार से A और B सिक्के दोनों में H, H आया हेड आया तो हम H, H स्थम में एक टेली मार्ग बना लेंगे फिर से A और B सिक्के में अब T, T आया टेल आया, इसलिए T, T स्थम के नीचे हमें टेली मार्ग बना लेंगे फिर से इसमें टेल टेल आया, इसलिए हम T, T के नीचे फिर से एक टेली मार्ग बना लेंगे अब ये 499, तो हम देख सकते कि A सिक्के में टेल आया और B सिक्के में भी टेल आया, इस प्रकार से T, T स्थम में हम एक टेली मार्ग बना लेंगे अब ये आखरी बार हम 500 बार इन सिक्कों को उच्छाल रहे हैं इस प्रकार से A सिक्के और B सिक्के दोनों में टेल टेल आया, तो फिर से हम इसे T, T स्थम में एक टेली चिन्ने के द्वारा दर्शा देंगे तो इस प्रकार से हमारे, हमारा परिणाम तयार हो चुका है तो बच्चों इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि प्रतिक स्थम का जो प्रतिशत आया है वो 25 प्रतिशत ही आया है तो ये जो क्रियाकलाब हमने किया है ये संभावनों का प्रयोग है और इसी संभावनों के आधार पर ये अनुपात यहाँ पर निकला है तो इसी आधार पर मैंडल ने भी प्रयोग किया था और उन्होंने इस प्रकार का अनुपात निकाला था अगर हम इस एचछ कॉलंब है कि और ये एच कोलम एक साथ जोड़ देते हैं तो इनका जो प्रतिशत हमें प्राप्त होगा वह लगभग 75्राप्त होगा और ho Girist से जो अनुपात निकलेगा वो तीन अनुपात एक होगा इसी आधार पर मैंडल ने भी तीन अनुपात एक का अनुपात निकाला था अनुमान और भी सम्मोर एजम्शन जैसा कि हमने पहले पढ़ा शुद्य लक्षन वाले जनकों से मैंडल ने अपना प्रयोक शुरू किया बैंग्नी और सफित फूल वाले पौधों की प्रयोक की बात करे तो मैंडल द्वारा पहली पेड़ी को शुरू इस प्रकार किया गया शुद्य बैंग्नी और सफित फूल की लक्षन की कारक जोडी में होंगे जिसे इस प्रकार दशाया जा सकता है Capital VV यानि बैंग्नी परपल Small VV सफित वाइट इन लक्षन वाले जनकों की बिजान और पराकण को इस प्रकार दरशाया जा सकता है बैंग्नी और सफित फूलो पर परपरागन करवाने पर पहली पीड़ी के पौधे Capital V, Small V कारक वाले होंगे क्योंकि कारकों के जोड़े इस प्रकार बनेंगे पहली पीड़ी से प्राप्त यानि द्वितिय पीड़ी के जनक पौधे के बिजान और पराकण इस प्रकार दरशाय जा सकते हैं द्वितिय पीड़ी के पौधे के कारकों के जोड़े इस प्रकार बनेंगे यानि 25 प्रतिशत पौधे पहली पेड़े के बैंगे फूल वाले जनक पौधे के समान 25 प्रतिशत पौधे पहली पेड़े के सफित फूल वाले जनक पौधे के समान एवं 50 प्रतिशत पौधे द्वित्य पेड़े के जनक पौधे जैसे मिले मेंडल के इस प्रयोग में विशम रूप कारक हेट्रोजाइगस फैक्टर कैपिटल वी स्मॉल वी है और सम रूप कारक होमोजाइगस फैक्टर स्मॉल वी स्मॉल वी या कैपिटल वी कैपिटल वी है